तो एक कंप्लीट एक स्ट्रेटजी आने वाला है based on the Fibonacci retracement. पता होना चाहिए कि मार्केट के सेंटीमेंट्स कैसे चेंज हो रहे हैं। अब बात करते हैं मार्केट सेंटीमेंट है, तो अभी पहले मैं ऑर्डर बुक पर चलता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मैंने जो कैपिटल यूज़ किया अराउंड पाँच लाख के आसपास कैपिटल यूज़ किया है। जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप काफ़ी अच्छे होंगे। तो आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, खासकर वो लोग जो ऑप्शन बाइंग करते हैं, जो लोग फिर रिट्रेसमेंट में काम करते हैं, क्योंकि मैं आज आपके साथ एक ऐसी स्ट्रेटजी शेयर करने वाला हूँ जो कि मोस्ट कॉमन स्ट्रेटजी है, लेकिन इसके बारे में लोगों को पता नहीं रहता और ना ही लोग इस पर ध्यान देते हैं इतना ज़्यादा। बट ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है क्योंकि आप लोगों ने फिर Fibonacci Retracement में काम किया होगा, Fibonacci Retracement प्लॉट तो करते हो लेकिन आपको उस पर ट्रेड करना नहीं आता। लेकिन मैंने एग्जैक्टली उस पर कैसे ट्रेड किया और मैं किस तरीके से अपना पोजीशन बनाया और मैं क्यों एग्जिट वहाँ पर किया, मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो एक कंप्लीट एक स्ट्रेटजी आने वाला है based on the Fibonacci retracement and वही स्ट्रेटजी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले अभी आप आ जाओ, मैं आपको पहले स्टॉक्स दिखाता हूँ। मैंने कुछ स्टॉक पिक किए थे आज, ठीक है। तो उन स्टॉक्स में मेरा जो पहला स्टॉक है, मैंने S B I life insurance, जैसे कि मैं आपको लोगों को स्टॉक शेयर करता रहता हूँ, ठीक है। तो मैंने टेलीग्राम का लिंक नीचे दिया हुआ है, आप जाके उसमें चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो ये S B I life insurance काफ़ी अच्छा इसने एक मोमेंटम शो किया था और यहाँ पर वॉल्यूम भी आया था, वॉल्यूम के साथ इस पर एंट्री बनाई थी, लेकिन एंट्री के साथ साथ टारगेट की साइड ही मूव करा था। बट क्या हुआ कि मार्केट यहाँ से एक हमें सडन डाउनफॉल शो करने लग गया, ठीक है। तो उसी को देखते हुए मैंने यहाँ पे अपना जो स्टॉप लॉस है उसको स्टॉप लॉस दे दिया, लेकिन अभी ये काफ़ी अच्छा टारगेट की तरफ को मूव कर रहा है। उसी के साथ दूसरा स्टॉक भी मैंने पकड़ा था L I C housing finance. इसका क्या होता है एंट्री पोजीशन था, लेकिन इसने क्लोजिंग नहीं दी थी तो मैंने एंट्री नहीं किया और ये एक मोमेंटम में निकल चुका है, बट मैंने इस, इसको अवॉइड किया। उसी के साथ जो मैंने तीसरा स्टॉक ट्रेड किया था वो था अल्ट्राटेक सीमेंट। अल्ट्राटेक सीमेंट में भी वही सेम मार्केट फॉल किया तो मेरे यहाँ पे स्टॉप लॉस मार्केट ने दे दिया, लेकिन अभी भी ऊपर का लेवल होल्ड कर रहा है। तो तीनों स्टॉक अभी भी परफॉर्म ही कर रहे हैं, बट मैंने मार्केट की कंडीशन को देख के अपना यहाँ पर स्टॉप लॉस दे दिया क्योंकि मार्केट फॉल कर रहा था। तो ये डिसीजन मेकिंग एबिलिटी आपके अंदर होना चाहिए। अगर आप अगर ट्रेडिंग करते हो तो आपको पता होना चाहिए कि मार्केट के सेंटीमेंट्स कैसे चेंज हो रहे हैं। अब बात करते हैं मार्केट सेंटीमेंट। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको वाई डाटा रीड करना सिखाया था, तो वाई डाटा को देखोगे तो यहाँ पर भी एक चीज़ दिखा रहा है चेंज इन वाई। आज मंथली एक्सपायरी है, चेंज इन वाई अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या दिख रहा है कि यहाँ पर जो बीस हज़ार एक सौ का स्ट्राइक प्राइस है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा अपने सेलर्स आके बैठ चुके हैं, ठीक है। वही टोटल वाई भी यहीं पे खड़ा है। तो हमें क्या दिख रहा है कि जो बीस हज़ार एक सौ का लेवल है वो क्या है, एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। यहाँ पर भी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, वहीं से आप देख रहे हो मार्केट फॉल किया। लेकिन मैंने यहाँ पे एक ट्रेड पंचअप किया था, ठीक है। तो आपको पहले मैं यहाँ पर ट्रेड दिखाता हूँ। ट्रेड से पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ कि मेरा कुल इस ट्रेड में आ, क्या बोलते हैं, जो Profit है अराउंड कितना है, दो लाख चौबीस हज़ार का Profit है। दोनों में मैंने दो स्टॉक्स में लॉस बुक किया, उसी के साथ ऑप्शन के अंदर दो लाख चौबीस हज़ार का इसमें Profit लिया है। तो अभी ये ट्रेड कैसे पंचअप किया मैंने, क्यों यहाँ पे ट्रेड लिया है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो इससे इसके लिए सबसे पहले हम जाएंगे यहाँ पर फिर रिट्रेसमेंट में। मैंने मार्केट एक फॉल किया था, स्ट्राइक मेरे को एंट्री नहीं मिला, लेकिन मैंने फिर भी इसमें एंट्री किस तरीके से प्लॉट किया। आपको क्या करना है, यहाँ पर मैंने फिर रिट्रेसमेंट प्लॉट किया, ठीक है। Fibonacci Retracement का लोअर पॉइंट देखो और हायर पॉइंट देखो जहाँ से मार्केट नीचे आया है। एंड आप ये देख सकते हो कि यहाँ पे जो Fibonacci Retracement है मुझे शो हो रहा है क्या पॉइंट फाइव, फिफ्टी परसेंट का एक आइडियल Fibonacci Retracement होता है, फिफ्टी टू Point six one, point five zero से पॉइंट सिक्स वन, यहाँ से आ, अगर मार्केट को घूमना होता तो इस लेवल से घूम जाता है, अदरवाइज ये रिवर्स कर जाता है। बट एग्जैक्टली यहीं से मार्केट फॉल किया। अगर मैं इसको वन मिनट टाइम फ्रेम में शिफ्ट कर देता हूँ तो आप देखोगे तो मैंने वन मिनट टाइम फ्रेम में इसको शिफ्ट कर दिया एंड एग्जैक्ट इसी जगह पर मेरी एंट्री बनी थी एंड थ्री कैंडल के अंदर मेरे को टारगेट मिल गया। अब मैं आपको स्ट्राइक प्राइस दिखा दिखाता हूँ मैंने कौन सा चूज़ किया था। स्ट्राइक प्राइस जो मैंने चूज़ किया था वो था ट्वेंटी थाउजेंड की पी, जो कि नियरेस्ट है, यहाँ पर आउट ओ टी एम था, नियरेस्ट ओ टी एम, ठीक है। इसका देखो यहाँ पर मेरी एंट्री बनी थी पंद्रह रुपये के आसपास, जिसमें मैं, मैंने इसको अराउंड ट्वेंटी टू एग्जैक्ट इसी ट्वेंटी वन से ट्वेंटी टू के बीच में निकाला हुआ है। तो अभी पहले मैं ऑर्डर बुक पर चलता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मैंने जो कैपिटल यूज़ किया अराउंड पाँच लाख के आसपास कैपिटल यूज़ किया है, ठीक है। तो पंद्रह रुपये मैंने इसको पिक किया था एंड इसको जो एग्जिट किया around twenty one twenty two, twenty one twenty two के अप्रॉक्स मैंने पूरी क्वान्टिटी को एग्जिट कर दिया है। और टाइम भी आप देख सकते हैं, जिसमें मेरा ऑलमोस्ट जो रिटर्न है वो 40 परसेंट से ऊपर का है। अगर आप स्कैल्पिंग कर रहे हो तो स्कैल्पिंग में आपके लिए 40 percent, twenty percent, thirty percent, ten percent, fifteen percent enough return होता है। अगर आप एक स्कैल्पर हो, पाँच लाख का कैपिटल है, दो लाख ढाई लाख का आप रिटर्न बना रहे हो with in single trade, it means उससे आपको ज़्यादा कुछ चाहिए नहीं होता है। अगर आप डबल ट्रिपल के लिए सोचोगे स्कैल्पिंग में तो आप कभी भी एक आ, क्या बोलते हैं प्रॉफिटेबल और सक्सेसफुल स्कैल्पर नहीं बन पाओगे। अब यहाँ पर Fibonacci Retracement को मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। तो फिफ्टी परसेंट देखो, फर्स्ट ये है कि फिफ्टी परसेंट से फॉल किया प्राइस, ठीक है। तो इसी जगह पर यहाँ पर मैंने एंट्री ले ली थी, फॉल किया। अब दूसरा देखो, मैंने कहा था सिक्सटी परसेंट से भी प्राइस या तो फिफ्टी से फॉल करेगा, अदरवाइज फिफ्टी से फॉल नहीं किया, ठीक है, तो सिक्सटी परसेंट से भी आपको फॉल दिख जाएगा। सिक्सटी परसेंट के आसपास गया, उससे थोड़ा ऊपर भी गया, ठीक है। एंड यहीं से वापस से मेरे को एक फॉल देखने को मिला। आप देख रहे हो वापस से एक फॉल देखने को मिला और यहीं से ये जो प्रीमियम है, प्रीमियम का जंप देखो अराउंड सिक्स रुपीज़ का प्रीमियम कहाँ दिखा है, अराउंड थर्टीन, थर्टीन टू फिफ्टीन रुपये का जंप दिया। और तो ऑलमोस्ट प्रीमियम भी वापस से डबल हुए हैं। अगर इसको मैं टाइम फ्रेम इसका चेंज करता हूँ, फाइव मिनट में वापस से लेके जाता हूँ, तो आपको ये दिख रहा होगा कि वापस से जो इस यहाँ पे प्रीमियम जो ऊपर गया था, जो प्राइस ऊपर गया Fibonacci Retracement के ऊपर सिक्सटी परसेंट के ऊपर, तो वहाँ से वापस से जो सिक्सटी सिक्स का प्रीमियम है वो ऑलमोस्ट फिफ्टीन टच कर गया, ठीक है। अब बात करते हैं स्ट्राइक प्राइस सिलेक्शन की। अब आप कह रहे हो कि सर ये दस रुपये की, पंद्रह रुपये की, बीस रुपये के प्रीमियम, तीस रुपये के प्रीमियम हैं, इसमें हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं और हमारा क्या बोलते हैं यहाँ पर रिस्क टू रिवॉर्ड कैसे बैठेगा। तो आप एक स्कैल्पर हो, ठीक है। मेरा जो ट्रेडिंग स्टाइल है, मैं जब ट्रेड करता हूँ तो मेरे को स्लाइटली ओटीएम चाहिए। प्राइस यहाँ पर जो मूव कर रहा था बीस हज़ार पचास के आसपास मूव कर रहा है, तो मैं कौन सा स्ट्राइक प्राइस चेंज कर ट्रेड कर रहा हूँ बीस हज़ार का, जो नियरेस्ट ओटीएम है, ठीक है। तो स्कैल्पिंग में नियरेस्ट ओटीएम ट्रेड किया जाता है क्योंकि वहाँ पर प्राइस का जो फ्लक्चुएशन होता है, अगर प्राइस उसी डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो काफ़ी अच्छा आपको वहाँ पर फ्लक्चुएशन देखने को मिल सकता है और उसी फ्लक्चुएशन की वजह से आपका जो सर्टन जो Profit है वो काफ़ी अच्छा मूवमेंट काफ़ी अच्छा हो सकता है। तो अगर आप टाइम देखोगे तो आपको मैं टाइम दिखाता हूँ कि कितना मिनट लगा था मेरे को। तो पन दस बज के पच्चीस मिनट पैंतीस सेकंड में मैंने उसको उठाया था, दस बज के अट्ठाईस मिनट इक्यावन सेकंड, तो ऑलमोस्ट तीन मिनट के आसपास का यहाँ पर ट्रेड रहा होगा, तीन मिनट में फोर्टी परसेंट का रिटर्न। तो ये है Fibonacci Retracement. तो यही था अपना एक Fibonacci Retracement का स्ट्रेटजी। तो यही होता है Fibonacci Retracement. इसी को देखते हुए मैंने यहाँ पर ट्रेड पकड़ा था। लेने के बाद आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद और ट्रेड का क्या रिटर्न आया उसको दिखाने के बाद मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि मैं पुल बैक्स पर काम करता हूँ, रिट्रेसमेंट पर काम करता हूँ, रिजेक्शन पर काम करता हूँ, बिग बार पर काम करता हूँ। और मेरा जो टारगेट रहता है एज ए स्कैल्पर, मुझे पता है मेरे को फोर्टी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी परसेंट ही चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं चाहिए। अगर उससे ज़्यादा अगर मैं लेने के लिए जाऊँगा तो मैं ट्रैप हो सकता हूँ और मेरा जो Profit में जो मुझे मिल रहा था वो लॉस में भी टर्न हो सकता था, ठीक है। तो स्कैल्पर माइंडसेट आपको रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर आप स्कैल्पिंग कर रहे हो किसी भी स्ट्रेटजी पर, आप किसी भी ईएमआई पे स्कैल्प कर सकते हो, किसी भी पुल बैक पे स्कैल्प कर सकते हो, किसी भी सपोर्ट या रेजिस्टेंस पर आप स्कैल्प कर सकते हो, लेकिन आपका एंट्री और एग्जिट करने का जो टाइम है, एंट्री और एग्जिट करने के जो स्टॉप लॉसेस एंड टारगेट्स है वो फिक्स होने चाहिए और प्री डिसाइडेड रहने चाहिए। अगर आप मार्केट को देख के अपना जो प्लान है, ट्रेड प्लान है, वो चेंज कर दोगे तो आप मार्केट में बहुत बुरी तरीके से बड़े बड़े लॉसेस ले पा ले सकते हो स्कैल्पिंग के अंदर। तो यही था मेरा Scalping का वो जो Fibonacci Retracement पे Scalping Strategy कैसे करते हैं, कैसे मैंने किया और करने के बाद आपके सामने रिजल्ट है और वही रिजल्ट मैंने आपको दिखा दिया है। बाकी इसका जो लिंक है वो आपको नीचे Sensibull पर आप मेरे को डेली फॉलो कर ही रहे होंगे तो वहाँ पर आपका डेली टू डेली अपडेट हो जाता है। तो यही था मेरा स्ट्रेटजी। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा कि मैं क्या क्या चीज़ें ऑब्जर्व करता हूँ, मैंने क्यों स्टॉक्स को एग्जिट किया था, क्योंकि मार्केट पैनिक यहाँ पर फॉल दिखा रहा था, तो वहाँ पे स्टॉक्स को होल्ड करना it's not a good option, आप नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप fixed stop loss fix target लेके चल रहे हो तब आप वहाँ पे एग्जिट करो ना करो, या अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस दो। बट मेरे को वहाँ पे मार्केट सेंटीमेंट थोड़े से ख़राब लगे, इसीलिए मुझे एग्जिट करना पड़ा, क्योंकि मैं मेनली फोकस करता हूँ इंडेक्स पे और रेयरली फोकस करता हूँ स्टॉक्स पर, ठीक है। तो इसीलिए मैंने को प्रायोरिटीज़ को पहले ध्यान पर रखना पड़ा, उसी के उसी की वजह से मैंने स्टॉक्स को वहाँ पर एग्जिट कर दिया और अपना ट्रेड करने लग गया इंडेक्स में, क्योंकि इंडेक्स में मूवमेंट मुझे अच्छा मिल रहा था। तो यही था मेरा आज का ट्रेड। I hope आपको आज की इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा, आपको समझ में आया कि Fibonacci Retracement कैसे काम करता है। मैं यहाँ पर आपको बुकिश नॉलेज नहीं प्रोवाइड कर रहा हूँ कि यार यहाँ एंट्री ले लो, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, ऐसा कर लेंगे। मैं आपको ऑन मार्केट लाइव जो मैंने काम किया है, जैसे ट्रेड लिया है, जैसे उसको एग्जिट किया, वो करके दिखा के फिर बता रहा हूँ कि हाँ ये ऐसा होता है, ऐसा आप कर सकते हो। इसमें स्टॉप लॉसेस मेरे दिमाग में क्या था, मैं कितना लेने के लिए तैयार था और कितना मुझे टारगेट मिला, वो मैंने आपको बता दिया। तो यही माइंडसेट आपने अपना रखना है अगर आपको लॉन्गर टर्म में एक प्रॉफिटेबल और एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनना है। बाकी स्टॉक्स आप ट्रेड कर सकते हो और ज़्यादा फोकस करो कि आप स्टॉक स्पेसिफिक ट्रेडिंग करो, क्योंकि स्टॉक्स के अंदर आपका थीटा डीके बिल्कुल नहीं होता और चांसेस अच्छे होते हैं कि आपका स्टॉक परफॉर्म करेगा। जैसे कि आपने देखा, भले ही मेरे को वहाँ पर स्टॉप लॉस देके निकलना पड़ा, बट स्टॉक स्टिल परफॉर्मिंग। तो यही यही होता है इक्विटी में स्टॉक्स में ट्रेड करने का बेनिफिट। बाकी यही था मेरा आज का ट्रेड और I hope आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। और मंथली एक्सपायरी है, मंथली एक्सपायरी में भी मुझे अभी साइडवेज लग रहा था, तो मैं ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ, क्योंकि मेरा मॉर्निंग फर्स्ट हाफ में ही ट्रेड हो चुका है। और आपको अपना ट्रेड लिमिट भी सेट करना आना चाहिए कि आपको कितना टारगेट चाहिए, कितना आपको स्टॉप लॉस चाहिए या कितना आप लॉस लेने के लिए रेडी हो। अगर ये डिसाइडेड है तो आप बहुत अच्छा ट्रेडिंग अपना कर पाओगे। बाकी यही था अपना एक Fibonacci Retracement का स्ट्रेटजी। आई होप आप लोगों को पसंद आएगा। तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब बटन दबाना अगर आप नए हो मेरे चैनल पर। बाकी कमेंट करके बताओ आपको नेक्स्ट टॉपिक किस पे चाहिए। मिलते हैं एक और ऐसी लर्निंग वीडियो के साथ। Till then bye bye, see you, जय हिंद।